<coughs> दोस्तों, REET 2021 को लेकर काफी लोगों के कॉल मैसेज आ रहे हैं। मैं इनकी परिस्थिति समझता हूं दोस्तों। लगातार 2 जून, 2 अगस्त, फिर सितंबर, वह 2 अगस्त थी पहले, फिर 2 सितंबर, फिर फरवरी और फिर अब 25 अप्रैल और फिर 20 जून, लगातार तारीख बढ़ी। लोग तैयारी कर रहे थे, कमरा किराया ले रखे थे, घर वाले भी ताने मारते हुए। मैं हर परिस्थिति समझता हूँ। सबसे ज्यादा पटवारी और REET के अभ्यर्थी है पूरे प्रदेश में, जो तैयारी हर घर में अधिकतर ये लोग मिल जाएंगे। साथियों, एक चीज और बताऊं, आप थोड़ा सा आप पीछे जाइए, सोचिए, यदि 25 अप्रैल को एग्जाम होती निश्चित तिथि पे, मान लो 25 को होती कि यहाँ 25 को होगी, ऐसी स्थिति में भी नहीं हो पाती। आपने देखा होगा कि 15 अप्रैल के बाद एक भी एग्जाम नहीं हुई। सारी जो एग्जाम थी केंद्र से लेकर सबने जो हालात बिगड़े अचानक अप्रैल में बिगड़े ना, सारी परीक्षा स्थगित कर दी गई। यानी कि आरएस के इंटरव्यू तक जिसकी संख्या ज्यादा नहीं होती वो स्थगित कर दिए गए। ऐसे में आप ये सोच रहे हैं, कई लोग कह रहे थे कि 25 अप्रैल को तारीख बढ़ा दी, गलत हो गया। हालांकि मैं पक्ष में नहीं था, मैं भी पक्ष में नहीं था, समय पे एग्जाम मैं भी पक्ष में था, लेकिन कोरोना ने ऐसी स्थिति बिगाड़ी कि 25 अप्रैल को एग्जाम होती तो भी नहीं होती, वो स्थगित होती। अब रही 20 जून की, 24 मई तक लॉकडाउन है, यानी कि 24 मई तक कुछ भी नहीं होगा। और 24 मई के बाद क्या परिस्थितियां होगी न आप, आप बता सकते हो न मैं बता सकता हूं। आपने सोचा था कि कभी दोबारा ऐसा कोरोना की भयावह स्थिति हो जाएगी? 24 तारीख के बाद ही पता चलेगा कि क्या स्थिति है, लॉकडाउन बढ़ेगा या घटेगा। लेकिन अभी तक जो ईडब्ल्यूएस आरक्षण की वजह से जो फॉर्म रीओपन होने थे, लोगों का आवेदन प्रक्रिया सारी भर्तियों में दोबारा करवानी थी, वो नहीं हो पाई है। <coughs> ऐसी स्थिति में 24 के बाद रीओपन करवाते हैं, 10 से 15 दिन उन्हें लगेंगे। मान लीजिए 30 तारीख करवा दिया तो 15 जून तो गई। अब स्थिति यही है कि 20 जून को एग्जाम होगी नहीं होगी, लेकिन वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए यही लगता है कि संभावना लगभग बहुत कम हो गई है, क्योंकि कोरोना की स्थिति मुझे नहीं लगता कि इतनी जल्दी 24 मई तक सुधर जाएगी। लोग मर रहे हैं, आंकड़े आपके पास आधे ही आ रहे हैं। सच है कि बहुत ज्यादा लोग मर रहे हैं, बहुत ज्यादा, ज्यादा लोगों की स्थितियां गंभीर है, गांव में कोरोना पहुंच चुका है, लोग बीमार हो रहे हैं, बुरी हालत है, त्राई त्राई मची हुई है। और 24 तारीख के बाद ही स्थिति स्पष्ट हो पाएगी। 24 को लगा कि स्थिति बिल्कुल सामान्य हो गई है, 24 को लगा कि स्थिति बिल्कुल सामान्य हो गई है, तो दोस्तों हम लड़ झगड़ के कि 24 को हो गई है सामान्य और 25 तारीख को लॉकडाउन खुल गया है, तो दोस्तों हम 26 या 27 तारीख को ही जयपुर में महापड़ाव डाल देंगे, क्योंकि जल्द से जल्द लिंक ओपन करके 10 दिन में आवेदन करके 20 तारीख को एग्जाम करवाया जाए, ये हम कर लेंगे। लेकिन यदि कोरोना की स्थिति सही नहीं हुई तो मुझे नहीं लगता कि 20 जून को एग्ज़ाम हो पाएगा। इसलिए साथियों, जो लोग जो जयपुर आसपास कमरे किराए ले कई लोग कह रहे हैं हम घर जाएँगे, नहीं जाए, उनसे मेरा निवेदन, घर जाइए, परिवार के साथ रहिए, सुरक्षित रहिए, लेकिन कोरोना महामारी से बचकर रहना, आप ज़िंदा रहो तो एग्ज़ाम दे पाओगे। काफ़ी छात्र जो, चाहे जोधपुर हो, कई जगह के छात्र जो तैयारी कर रहे थे, वो भी कोरोना के ग्रास, यानी कि कोरोना के दौरान वो उनकी मृत्यु हो चुकी है। कई लोग मर चुके हैं, इसकी चपेटे में आ चुके हैं। ऐसे में साथियों 24 तारीख के बाद इस स्थिति का स्पष्ट होगा, लेकिन 10 से 15 दिन उन लोगों को आवेदन के लिए समय दिया जाएगा। यदि 30 तारीख से भी दिया जाता है तो आप देख लीजिए 15 जून हो गई 20 जून को एग्ज़ाम है। ऐसी स्थिति में जब आवेदन के बाद उनके सेंटर कई चीज़ों का अभी तक वो होगा कि आवेदन के बाद कितने आवेदन आए, आवेदन के बाद कितने आवेदन टोटल आए हैं, पुलिस जो सुरक्षा कर, पुलिस वालों की भी आवश्यकता पड़ती है सेंटर पे, आवेदन के बाद सेंटरों की सारी चीज़ें तय की जाती है। तो ऐसे में अभी संभावना यही है कि 99 परसेंट संभावना यही है, मैं कह रहा हूँ निन्यानवे परसेंट संभावना यही, क्योंकि सच हमेशा कड़ा होता है, लेकिन मैं आप लोगों को झूठ नहीं बोल सकता। जो वर्तमान परिस्थिति बनी है, न प्रधानमंत्री जी गलती है, न मुख्यमंत्री जी गलती है, इसमें किसी की गलती नहीं है, गलती हमारा सबका दुर्भाग्य है। आज कभी किसी ने नहीं सोचा था, अरे गाँव में रहने वाले सब समझते हो ना, गाय भैंस सबने देखे है ना आपने, जब गाय भैंस के बच्चा होता था उसके वो लगाते थे मुँह पे मिट्टी नहीं खाए दूध न चूक जाए। कभी सोचा था कि इंसान के मुँह पे भी ये लगेगा? छींकी बोलते थे गाँव में इसको, या छींका बोलते, कभी किसी ने नहीं सोचा था। ये परिस्थितियाँ इतनी आगे, किसी ने नहीं सोचा था कि मेरा साथी भी छोड़ के चला जाएगा, कई टीचर चले जाएँगे। कभी सोचा था कि आज तक के रोहित सराधना जी, सरदाना जी इस दुनिया में नहीं रहेंगे। ये कोई परिस्थितियाँ हैं कैसे आगे। आज मैं ज़िंदा हूँ, कल मेरा भरोसा नहीं कि क्यों, हाँ अभी तक मैं पूरा ठीक नहीं हो पाया, लगातार मैं भी जूझ रहा हूँ, पता नहीं कल मैं भी नहीं रहूँ, कोई भरोसा नहीं है। लेकिन ज़िंदगी जियो यार, किसी के लिए अच्छा बनकर यार, किसी के लिए अच्छा करके दिखाओ यार। इसलिए साथियों संभावना पूरी है, लेकिन अपनी ये सोच रहे कि यार मैंने दो साल तैयारी की थी, अरे तैयारी सबने किया, बुरा हुआ तो सबके साथ हुआ जो लगातार दो साल से तैयारी कर रहे हैं। ये परिस्थितियाँ विपरीत है, कोरोना से बचिए, लेकिन अब 20 जून की संभावनाएँ बहुत कम है, मैं आपको बता दूँ। लेकिन अपनी तैयारी लगा, जिसकी तैयारी अच्छी होगी उसका नंबर आएगा। लेकिन मैं इतना विश्वास दिला सकता हूँ साथियों, एक चीज पर हम लोगों को मिलकर लड़ाई लड़नी है। सामान्य स्थिति होती है, 24 तारीख को हो जाती है तो हम जल्द से कोशिश करेंगे 20 को, और नहीं हो पाती है तो फिर आगे ये परीक्षा तिथि जाएगी। लेकिन हम सबको मिलकर एक चीज करनी है। हालाँकि मैंने आपकी बात पहुँचा दी है, मैंने स्पष्ट बात पहुँचा दी है, चाहे वो पटवारी हो, चाहे ग्राम विकास अधिकारी हो, चाहे वो आपकी REET शिक्षक भर्ती हो, चाहे स्कूल व्याख्याता हो, जो आने वाली भर्तियाँ वो हो, इसमें पदों की संख्या बढ़ाई जाए। REET की संख्या 40 से पचास हजार पदों की संख्या की जाए। हमने इंतजार किया लेकिन पदों की संख्या बढ़ाई, क्योंकि फिर पता नहीं कौन सी बीमारी आ जाएगी। अरे भाई, एक दो महीने लेट हो जाएगी, जून महीने तो जुलाई, अगस्त, सितंबर तक हो जाएगी, लेकिन पदों की संख्या तो बढ़ाई जाए। इसलिए पदों की संख्या बढ़ाई जाए, इस अभियान को हम सबको मिलकर सफल बनाने, ये बात मैंने रख चुका हूँ, कमेटी के सामने रख चुका हूँ, लेटर लिख चुका हूँ, और पूरा विश्वास है कि रीट, ग्राम सेवक, पटवारी और अन्य भर्तियों के पद बढ़ेंगे, यह अभियान सफल होगा। लेकिन इसके लिए हम सबको लड़ना होगा, लेकिन पहले हम सबको मिलकर इस कोरोना को हराना है।